stock market में किसी भी तरह की क्वेरी, एफ एंड ओ सबके बारे में जानने के लिए मुझसे कांटेक्ट करें व्हाट्सएप पे और पूछ सकते हैं आप कोई किसी भी बारे में। Hello and welcome trading with options. इस वीडियो में हम बताएंगे आपको कि मार्केट ने 10 मार्च को क्या किया और 12 मार्च को क्या कर सकता है। ठीक है, मार्केट एक्सपायरी डे था और साइडवेज परफॉर्मेंस किया जो कि सोमवार से कर रहा है। मार्केट ये 15 मिनट का BankNifty का चार्ट है और इसने एक ऐसे एक ट्रेंड लाइन के तहत उसके अंदर ही रेंज के अंदर रेंज बाउंड कर रहा है। ठीक है, अब जैसे कि मैं आप देख आपको भी देख पा रहा होगा, पहले मार्केट ऐसे इसमें जा रहा था, फिर इसने नीचे की तरफ मूवमेंट करनी चालू करनी चालू कर दी। हम्म, अब या तो मार्केट इस वाली ट्रेंड लाइन को फॉलो करेगा तो वो यहाँ से इसको जाएगा या इसको तोड़ता हुआ नीचे जाएगा, ये काम हो सकता है। ठीक है, तो आपके लिए लेवल्स कौन-कौन से बन जाएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। पहले आपको बताऊंगा कि 10 मार्च को कैसे उसने ट्रेड किया। हम्म, तो मैं इसको जूम आउट करता हूँ आपके लिए। हम्म, ओके, ठीक है। सबसे पहले मार्केट जो पहले दिन क्लोजिंग हुई थी वो हुई थी आपकी लगभग पैंतीस आठ सौ के आसपास। ओके, फिर उसने एक गैप अप ओपनिंग दी कहाँ पे, छत्तीस हज़ार सौ के आसपास। ठीक है, जो हमने ट्रेंड लाइन ड्रॉ की हुई है ये वाली, ये इसके आसपास खुला। मार्केट इसको ब्रेक नहीं कर पाया, बिल्कुल भी नहीं कर पाया, और वो नीचे के साइड उसने मूवमेंट दिखा दी अपनी, जैसे इसने यहाँ पे दिखाई है, और उसने अपना गैप फिल कर दिया। ये होता है गैप फिलिंग का कॉन्सेप्ट। ओके, गैप फिल होता है, चाहे आज ना हो, अगले दिन हो या फिर 2-3 दिन बाद हो। इसने अपने गैप फिल कर दिया और फिर मार्केट ने यहाँ से रेंज बाउंड मूवमेंट दी और पूरे दिन ऐसे ही रेंज बाउंड होता रहा। जो बहुत प्रोफेशनल trader है वही इसमें ट्रेड ले पाए होंगे। कहाँ ट्रेड ले पाए होंगे ये मैं दिखाता हूँ, कैंडल कौन कौन सी हैं। जैसे मार्केट ने छत्तीस हज़ार छत्तीस हज़ार के आसपास आया इस वाले लेवल पे, ये लेवल है, ये वाला ये लेवल है। जब मार्केट ने इस वाली कैंडल पे यहाँ पे इसको ब्रेक किया तो एक चांस था कि हम यहाँ पे ट्रेड लेने, जो ऑप्शन ट्रेड ले रहे होंगे, ऑप्शन बाइंग, उनको आराम से अपने 20 से 30 अंक मिल गए होंगे और मैंने भी इसी रेंज में पैसे बनवाए। ठीक है, फिर लास्ट में क्या हुआ, लास्ट में भी यही हुआ था। लगभग ये एक डेढ़ बजे का टाइम था जब मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप में भी ट्रेड दी थी। कब दी थी? जब मार्केट लगातार ऊपर जा रहा था। आपको ये पता होगा कि मार्केट लगातार ऊपर नहीं जाता, ठीक है, या नीचे नहीं आता। जब यहाँ पे 1 2 3, ये तीन कैंडल ग्रीन बन गई, तब आपको एक चांस देखना चाहिए, कहाँ के लिए, नीचे आने के लिए, कि जहाँ सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा तो आपको एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी देखनी है। जब यहाँ पे एक ये वाली कैंडल बन गई, ये वाली डोजी टाइप। डोजी माने क्या होता है कि मार्केट डिसाइड नहीं कर पाया कि ऊपर जाना है नीचे जाना है। तो आपको तो यहाँ पे एक चांस था कि हाँ नीचे साइड मार्केट थोड़ा सा जा सकती है। और क्या छत्तीस हज़ार के नीचे भी चल रहा था, छत्तीस हज़ार एक क्रूशियल लेवल है, मीन छत्तीस हज़ार के नीचे है तो वो नीचे जा सकता है कुछ सौ या दो सौ अंक। आपको सौ दो सौ अंक नहीं चाहिए, आपको चाहिए मात्र पचास अंक, और पचास अंक ऑप्शंस में आपको बीस तीस अंक आराम से दिलवा सकते हैं। जिसने यहाँ इस वाली कैंडल पर ट्रेड ली होगी इसके नीचे आने पे उसको आराम से आ, मैं मानता हूँ तीस से चालीस अंक मिल गए होंगे। और मैंने इसी दौरान आपको ट्रेड भी दी थी फ्री TELEGRAM CHANNEL पे, आप देख सकते हैं बैक टेस्ट करके एक बार। ओके, ऐसे करते हैं एनालिसिस और ट्रेड। अगर आपको कुछ नहीं जानकारी है तो मुझसे trading ले सकते हैं, मैं आपको बिल्कुल ब्रीफ समझाऊंगा कैसे ऑप्शंस में trading करते हैं। पर आपको अपना एनालिसिस भी होना चाहिए और साथ में मेरा एनालिसिस सपोर्ट के तौर पे लीजिए ताकि आपको trading में कोई दिक्कत ना आए। पर self study is most important, आपको वो आनी चाहिए। ओके, हम बात करते हैं कि मार्केट आगे क्या कर सकता है। ओके, अब जो मार्केट में लेवल निकल के आ रहे हैं वो ये है, देखो इसने एक तो ये ट्रेल लाइन ये है ही, अगर ये इसको ब्रेक करता है जो कि है छत्तीस हज़ार दो सौ, छत्तीस हज़ार दो सौ को जब तक ये पार नहीं करेगा तब तक आपको ऊपर के साइड ट्रेड नहीं लेनी है। साथ में एक ये लेवल निकल के आता है वो है पैंतीस आठ सौ का, पैंतीस आठ सौ अगर ये इसके नीचे आता है तब आपको एक ट्रेड लेनी है विद प्योर प्राइस एक्शन। मैं आपको अपडेट भी कर दूंगा TELEGRAM CHANNEL पे कि हाँ चांस है कि नहीं है। ओके, ऐसे ही छत्तीस हज़ार दो सौ, जब तक छत्तीस हज़ार दो सौ को ये पार नहीं करता तब तक आप ट्रेड नहीं लेंगे। साथ में छत्तीस हज़ार चार सौ तक का ये एक रेजिस्टेंस लेवल है, अगर छत्तीस दो सौ को पार करता है छत्तीस चार सौ तक का ही ट्रेड ले, क्योंकि छत्तीस चार सौ पे आके शायद वो थोड़ा सा कंसोलिडेशन कर सकता है और आप फंस सकते हैं। तो ज़्यादा पॉइंट्स के लिए ना जाएं, केवल अपना दस से बीस अंक लें और एग्जिट कर दें। क्रूशियल लेवल तो छत्तीस पाँच सौ का है ही, अगर वो उसको पार करता है तब आपको एक अच्छी अपसाइड मूवमेंट दिखेगी। और नीचे के साइड में तो वो है ही छत्तीस पैंतीस आठ सौ, तो ये कल के लिए है। अगर ये पैंतीस हज़ार के लेवल को ब्रेक करेगा जो बड़ा क्रूशियल लेवल है, तो इस वक्त जो छोटे लेवल है वो है छत्तीस दो सौ और पैंतीस आठ सौ, और जो बड़े क्रूशियल लेवल है वो है छत्तीस हज़ार पाँच सौ और पैंतीस हज़ार। ठीक है, पैंतीस हज़ार के नीचे जाएगा तो अच्छा फुल दिखेगा और छत्तीस पाँच सौ के ऊपर जाएगा तो एक अच्छा अपसाइड मूवमेंट दिखेगा। ओके, और जैसे अपडेट होता है मैं आपको TELEGRAM CHANNEL पे अपडेट कर दूंगा। अपना कीमती समय देने के लिए पूरे दिल से धन्यवाद।